नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्न से। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि प्राथमिक प्राप्ति की तुलना में कुल व्यय की अधिकता को कहते हैं। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए राजकोषीय घाटा, ऑप्शन बी राजस्व घाटा, ऑप्शन सी प्राथमिक घाटा और ऑप्शन डी बजट घाटा। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए राजकोषीय घाटा। बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है अलमनी गाइडलाइंस। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है विवाह विवाद और गुजारा भत्ता। हमें यह पता है कि भारत में वर्तमान में लड़कियों की अच्छी खासी संख्या स्कूल जाती है, परंतु इनमें से कई लड़कियों का विवाह बिना उच्च शिक्षा को प्राप्त किए ही हो जाता है। इन लड़कियों का विवाह न केवल कम उम्र में होता है, बल्कि कम उम्र में विवाहित ये जो लड़कियां हैं वह कम उम्र में मां भी बनती हैं। परिणाम क्या होता है? परिणाम यह होता है कि मातृत्व स्वास्थ्य की स्थिति अपने निम्न स्तर पर बनी होती है, जिसके कारण जो बच्चा उत्पन्न होता है वह बौनापन और निर्बलता का शिकार रहता है। अब इसमें यह भी संभावना बनी रहती है कि वैवाहिक संबंधों में तनाव रहे, और वैवाहिक संबंधों में तनाव का परिणाम यह होता है कि लड़कियां या कम उम्र की जो महिलाएं होती हैं वह तनावपूर्ण जीवन जीती हैं और घरेलू हिंसा का शिकार भी होती हैं। और इन सब का कारण क्या है? इन सब का कारण है वित्तीय निर्भरता, मतलब पति पर या उसके परिवार पर उस लड़की का या कम उम्र की महिला का निर्भर होना। अगर हम संवैधानिक प्रावधानों की बात करें जिसमें महिला सुरक्षा का प्रावधान किया गया है, तो फिर अनुच्छेद पंद्रह तीन का हम उल्लेख कर सकते हैं, जिसमें इस बात का उल्लेख किया गया है कि कोई भी बात राज्य को स्त्रियों और बालकों के लिए कोई विशेष उपबंध करने से नहीं रोकेगी। वहीं अनुच्छेद उनतालीस भी उसमें मौजूद है, जिसके अंतर्गत समान कार्य के लिए समान वेतन की बात कही गई है और महिला और बच्चों के स्वास्थ्य एवं सुरक्षा से संबंधित उपायों को अपनाने का निर्देश भी राज्यों को दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय ने मुंबई के एक दंपत्ति के विवाह विच्छेद या तलाक संबंधी मामले की सुनवाई के दौरान अनुच्छेद 15(3 और अनुच्छेद 39 और अन्य कानूनों के आधार पर विवाह विच्छेद के बाद जो गुजारा भत्ता देना होता है, उस गुजारे भत्ते के लिए एक नए दिशा निर्देश को जारी किया है। जस्टिस इंदु मल्होत्रा और जस्टिस आर सुभाष रेड्डी की बेंच ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। अगर हम इस दिशा निर्देश पर गौर करें तो इसे दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला, फैमिली कोर्ट, जिला अदालतों या मजिस्ट्रेट कोर्ट को दिया गया दिशा निर्देश, और दूसरा, पति पत्नी जिनके बीच विवाद होता है उनको दिया गया दिशा निर्देश। अब हम प्रथम हिस्से के दिशा निर्देश की बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने निचली अदालतों, मतलब फैमिली कोर्ट, जिला अदालतों या मजिस्ट्रेट कोर्ट, निचली अदालतों को यह कहा कि जब भी गुजारा भत्ता वो तय करें तो तय करने के लिए कुछ आधारों का प्रयोग करें। अब हम देखते हैं कि ये आधार क्या हैं। पहला, कि आधार तय करने में पहले यह देखें कि दोनों पक्ष, मतलब कि पति और पत्नी, उन दोनों की उम्र क्या है और फिर उनका क्या रोजगार है। वहीं दूसरा, निवास के अधिकार को भी एक आधार के रूप में लिया जाए। इसका मतलब यहां पर क्या है? इसका मतलब यह है कि किसी भी महिला से उसके निवास के अधिकार को नहीं छीना जा सकता। घरेलू हिंसा कानून में भी उसे ज्वाइंट घर में रहने का अधिकार दिया था। यहां यह स्पष्ट कर देना जरूरी है कि भले ही घर पति का हो या उसके परिवार का हो या वह भाड़े पर रह रहे हो, उसके बावजूद भी उस घर में पत्नी के रहने का अधिकार है। इतना ही नहीं, अदालतें पति को पत्नी के रहने की वैकल्पिक व्यवस्था करने का निर्देश दे सकती है। बात करते हैं तीसरे आधार की। तीसरा आधार है कामकाजी पत्नी, कि अगर पत्नी पढ़ी लिखी हो और प्रोफेशनली क्वालिफाइड हो, परंतु वर्षों से या तो बच्चों की देखरेख कर रही हो या घर में मौजूद बुजुर्गों की सेवा कर रही हो, तो यह समझना चाहिए कि तत्काल उसे कोई रोजगार नहीं मिलने वाला है। दोबारा वर्क फोर्स में शामिल होना आसान नहीं रहता। और यदि पत्नी कामकाजी है और कमाती है तो यह देखना जरूरी है कि परिवार में रहते हुए जैसी लाइफ स्टाइल उसकी थी वह आगे भी कायम रहे। अब हम बढ़ते हैं चौथे आधार की ओर। चौथा आधार है बच्चों का गुजारा भत्ता। तो देखिए, बच्चों के गुजारा भत्ते को तय करते समय यह ध्यान में रखा जाना चाहिए कि सिर्फ खाने पीने, कपड़ों, रहने, डॉक्टरी खर्चे, पढ़ाई की ही बात नहीं है, बल्कि कोचिंग क्लास और वोकेशनल कोर्सेज का खर्च भी महत्वपूर्ण है।
और यदि पत्नी कामकाजी है और ठीक-ठाक कमा रही है तो दोनों मिलकर भी बच्चे का खर्च उठा सकते हैं। और जो पांचवां आधार है वह पांचवां आधार है विकलांगता या स्थायी बीमारी। मतलब ये कि गुजारे भत्ते को तय करने में विकलांगता या स्थायी बीमारी से जो संबंधित खर्च हैं उन खर्च को भी शामिल किया जाना चाहिए। ये तो बात की हमने पहले पक्ष की, मतलब जिनके लिए दिशा निर्देश जारी किया गया। अब हम बात करते हैं दूसरे पक्ष की, मतलब आवेदकों की। तो अब यहां पर यह है कि आवेदक को यह बताना अनिवार्य है कि किस कानून के तहत और किस अदालत में केस दर्ज किया गया है। वह इसलिए क्योंकि समस्या यह आती है कि एक पक्ष कई बार झूठे केस या एक से अधिक कानूनों के तहत दूसरे पक्ष को परेशान करता है। अब नई व्यवस्था से कोर्ट को पता होगा कि आवेदक वाकई में पीड़ित है या सिर्फ परेशान करने के लिए केस कर रहा है, और वहीं कि किसी कोर्ट से गुजारा भत्ते को लेकर कोई आदेश आ चुका है और उसमें बदलाव करना है तो आवेदक को उसके बारे में बताते हुए अपना आवेदन देना होगा। अब एक सवाल यहां पर यह है कि आखिर यह गुजारा भत्ता कब से, तो उसके संबंध में जो दिशा निर्देश जारी किया गया है वह यह है कि जिस दिन आवेदक गुजारा भत्ता के लिए आवेदन करता है या करती है उस दिन से उसे गुजारा भत्ता मिलेगा। अब यहां पर यह है कि आखिर इसे क्यों निश्चित किया गया कि मतलब जिस दिन से आवेदक आवेदन देता है कि गुजारा भत्ता मिलना चाहिए उस दिन को ही क्यों चुना गया है? इसलिए क्योंकि मुकदमा की जो अवधि होती है वह अनिश्चित होती है, मतलब यह पता नहीं होता कि जो मुकदमा चल रहा है उस पर अंतिम निर्णय कब आएगा। अब अगला सवाल यहां पर यह है कि अगर गुजारे भत्ते से संबंधित इस आदेश की अवहेलना की जाती है तो फिर क्या होगा? तो फिर हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 28 ए, घरेलू हिंसा अधिनियम की धारा 20 का भाग 6, सीआरपीसी की धारा 128 के अंतर्गत उस व्यक्ति पर इस बात का दबाव बनाया जाएगा कि वह गुजारा भत्ता दे, और उसके बाद भी अगर वह गुजारा भत्ता नहीं देता है तब कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर की धारा 51, 55, 58 और 60 के अंतर्गत उसके संपत्ति की कुर्की करवाई जा सकती है। अब देखिए कि भारत में जहां पर की महिलाएं, विशेषकर गरीब महिलाएं, इस प्रकार की जो कानूनी प्रक्रिया है उसमें वो नजरअंदाज हो जाती हैं। परंतु सुप्रीम कोर्ट की यह टिप्पणी कि गुजारा भत्ता अर्थहीन है अगर आश्रित पत्नियां और बच्चे वंचना और दरिद्रता में जीने को मजबूर हैं, एक आशा की किरण दिखाते हैं।
इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने विवाह विच्छेद संबंधी गुजारा भत्ता के संबंध में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए हालिया दिशा निर्देश पर चर्चा की। बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है ड्राइंग अप। इस संपादकीय को लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और क्षरण, पर्यावरण प्रभाव का आकलन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है गंभीर जल संकट पर डब्ल्यूडब्ल्यूएफ की रिपोर्ट। डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का मतलब यहां पर क्या है? World Wide Fund for Nature. देखिए इस रिपोर्ट में क्या बातें कही गई है। इसमें यह कहा गया है कि वैश्विक स्तर पर ऐसे 100 शहर हैं जहां 2050 तक गंभीर जल संकट की स्थिति देखी जा सकती है। मतलब ये कि 2050 तक 100 शहर गंभीर जल संकट की स्थिति का सामना कर सकते हैं। और ये जो 100 शहर हैं इसमें आधे से अधिक चीन और भारत के हैं। भारत की अगर बात की जाए तो जयपुर, इंदौर, श्रीनगर सहित 30 शहर इस सूची में शामिल हैं। और 100 शहरों की कुल आबादी कितनी है? 350 मिलियन लोग। इस गंभीर जल संकट का आखिर क्या कारण है? तो रिपोर्ट के अनुसार आबादी में नाटकीय वृद्धि। रिपोर्ट के अनुसार इन 100 शहरों की आबादी में वृद्धि जो अभी मतलब 2020 में 17% है, वह 2050 में हो जाएगी कितनी? 51%, मतलब 51%। अब अगर हम व्यापक तौर पे समीक्षा करें जल प्रबंधन की, तो हम यह पाते हैं कि जल प्रबंधन का वास्तविक क्रियान्वयन जितना होना चाहिए उतना नहीं हो पा रहा है। कार्बन उत्सर्जन में कटौती और वाटर ट्रीटमेंट, तो शहर के शासन प्रबंधन को इस दिशा में और कार्य करने की आवश्यकता है। भारत की ही बात अगर हम करें तो वर्षा जल के भंडारण और जो वेस्ट वाटर होता है उसके ट्रीटमेंट में अभी भी कोई उल्लेखनीय कार्य नहीं हुआ है। अब इसका उपाय क्या हो सकता है? तो उपाय में हम यह बात कर सकते हैं कि जल संकट की यह जो स्थिति है, अगर इस स्थिति से निपटना है तो नदी घाटी, वाटरशेड, जो वेटलैंड्स के हैं, उनके स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करने की आवश्यकता है। उसके बाद वर्षा जल संरक्षण और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट पर भी जोर देने की आवश्यकता है। देश में सूक्ष्म सिंचाई को प्रोत्साहित करने की आवश्यकता है और जो सामान्य रूप से व्यक्ति जल का उपयोग करते हैं या घरों में जो जल का उपयोग किया जाता है तो उस पर शुल्क लगाने की आवश्यकता है। और इन सभी कार्यों में निजी क्षेत्र को भी शामिल किया जाना चाहिए। वह इसलिए क्योंकि निजी क्षेत्र के शामिल होने से न केवल नई तकनीक का प्रवेश होता है, बल्कि सरकार जो वित्तीय कमी का सामना कर रही है तो फिर वित्तीय कमी की भी आवश्यकता को निजी क्षेत्र दूर कर देता है।
उसके अलावा ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी हो, इसके लिए वैश्विक स्तर पर प्रयास को अपनाए जाने की आवश्यकता है। तो इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ या World Wide Fund for Nature द्वारा गंभीर जल संकट संबंधी रिपोर्ट पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है नेता बाबू नेक्सस। इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय कार्यपालिका की संरचना, संगठन एवं कार्य के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है नौकरशाही की कार्यप्रणाली। अब देखिए कि मामला क्या है। मामला यह है कि सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने National Highway Authority of India के नवनिर्मित मुख्यालय उद्घाटन के अवसर पर अधिकारियों को फटकार लगाई। आखिर फटकार लगाने का क्या कारण है? कारण यह है कि यह कार्य 2011 ईस्वी से प्रारंभ हुआ था और यह प्रोजेक्ट 250 करोड़ रुपए का था और इस प्रोजेक्ट को पूरा होने में 9 वर्ष लगे। माननीय मंत्री ने प्रोजेक्ट में लगी इस देरी का कारण नौकरशाहों या अधिकारियों के निर्णय लेने की क्षमता में देरी तथा उनकी कार्यकुशलता में कमी को माना। अब सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री ने ब्यूरोक्रेट्स को जो फटकार लगाई वह कहीं ना कहीं वर्तमान केंद्र सरकार के नजरिए का प्रदर्शन है। वह कैसे? वह इस तरीके से कि 2014 के बाद से लेकर अब तक केंद्र सरकार ने ब्यूरोक्रेसी में मौजूद भ्रष्टाचार और उनमें जो क्षमता की कमी है उस कमी के विरुद्ध कड़े निर्णय लिए हैं। जैसे जुलाई 2014 से मई 2019 के बीच 312 ग्रुप ए और ग्रुप बी अधिकारियों को भ्रष्टाचार और अयोग्यता के आधार पर पद से हटा दिया गया। वहीं मई 2019 से अब तक 27 आईआरएस अधिकारियों को सेवानिवृत्त कर दिया गया और विभिन्न विभागों को यह निर्देश दिया गया है कि वे अयोग्य कर्मचारियों की पहचान करें। ऐसा नहीं है कि केंद्र की सरकार नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी के प्रति पूर्वाग्रह से ग्रसित है। अगर इनकी कार्यप्रणाली पर गौर किया जाए तो हम यह देखते हैं कि अपने कार्य के प्रति ये काफी उदासीन या यूं कहें कि निष्क्रिय रहते हैं। और कई सर्वे में यह बात सामने आई है कि उद्यमियों ने यह माना है कि देश के व्यापार वाणिज्य के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा भ्रष्ट नौकरशाही है। नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया ने यह बात कही है कि कई ऐसे अवसर देखे गए जब नौकरशाहों के द्वारा उन राजनेताओं को जो सुधार करने के इच्छुक रहते हैं उनको कार्य करने से उन्होंने रोका। अब इन सब के अलावा एक दूसरा पक्ष भी है। क्या है दूसरा पक्ष? दूसरा पक्ष यह है कि अकेले नौकरशाहों पर पूरे तरीके से आरोप नहीं लगा सकते हैं। वह इसलिए क्योंकि इन नौकरशाहों में भी कुछ ऐसे नौकरशाह होते हैं जो प्रगतिशील होते हैं और इन नौकरशाहों की प्रगतिशीलता के मार्ग में सबसे बड़े बाधक होते हैं नेताओं के अपने राजनीतिक उद्देश्य या राजनीतिक स्वार्थ। जैसे कि अगर सरकार निःशुल्क या सब्सिडी युक्त बिजली का वितरण करना चाहती हो, अगर सरकार एक ऐसे एयरलाइंस जो लगातार या कई वर्षों से घाटे में चल रही हो परंतु उसके निःशुल्क यात्रा को समाप्त नहीं कर रही हो, या एक ऐसी सरकार जो सुधार संबंधी निर्णय उस आधार पर ले रही हो कि कैसे उसके अपने राजनीतिक उद्देश्यों की पूर्ति होगी, तो फिर इसमें नौकरशाह क्या कर लेगा। तो मतलब यहां पर यह है कि निर्णय निर्माण की प्रक्रिया या उसकी गति तभी बदल सकती है जब राजनेताओं या नेताओं के निर्णय लेने की शक्ति मजबूत हो, क्योंकि सरकार नौकरशाहों की कुशलता में वृद्धि के लिए कर्मयोगी मिशन की शुरुआत अगर कर सकती है तो सरकार को यह बात भी ध्यान रखनी चाहिए कि भारत की प्रगति में सबसे बड़ी बाधा राजनीतिक इच्छा शक्ति में कमी का होना है, क्योंकि अगर सरकार चाहती है तो विमुद्रीकरण से संबंधित कठोर निर्णय ले सकती है, जीएसटी को लागू कर सकती है, कृषि कानून और श्रम कानूनों में सुधार भी कर सकती है। तो आज के इस संपादकीय से संबंधित वीडियो में हमने आज के तीन महत्वपूर्ण संपादकीय पर चर्चा की। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि विवाह विच्छेद संबंधी क्षतिपूर्ति के संबंध में सुप्रीम कोर्ट के हालिया दिए गए दिशा निर्देशों पर प्रकाश डालें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.